पूनम का परिवार बहुत गरीब था घर में पूनम पाँच पहनों में सबसे बड़ी थी पूनम के मादा पिता मज़दूरी करते थे इसलिए घर का सारा काम पूनम ही संभालती थी पूनम रोटी बन गई तो बापू को दे दो माँ बापू को मैंने खिला दिया आप भी खालो सुबह से काम पर गए हुए होते हो कितनी मेहनत करते हो सब ने खा लिया ना हाँ मा हम सब ने खा लिया तुम रह गई हो बस उनम अपनी मा से जूट बोल रही थी कुछ तेर पहले सबको खिलाने के बाद ये दो रोटी बच्ची है माने सुबह से कुछ नहीं खाया होगा मैं ये रोटियां मा के लिए रख देती हूँ मा ये लो रोटी खालो मेरी बच्ची कितनी सयानी है सबका कितना खयाल रखती है पुनम खुद भूखी रहकर अपनी मा और बाकी घरवालों को खाना खिला देती है पुनम के मा बापु को कुछ दिनों से मजदूरी का काम मिलना बंद हो गया था इसलिए पैसों की दिक्कत बढ़ती जा रही थी सुमन मजदूरी का काम कुछ समय तक मिलना मुझे तो मुस्किल ही लग रहा है सही कह रहे हो मैं भी इसी चिंता में हूँ सब कुछ कैसे होगा अरे क्या हुआ तुम्हें कुछ बोलते क्यों नहीं पुनम विभा आशा निशा वर्षा जल्दी आओ देखो देखो तुम्हारे बापु कुछ बोल नहीं रहे बात करते करते अपना सीना पकड़ कर लेड गए पुनम भागती हुई पडोस के डॉक्टर को लेकर आती है पुनम के पिता को हाट अटेक आया था जिस कारण घर में परिशानिया और बढ़ गई पहले तो कमाने वाले दो थे अब सर्फ सुमन ही थी जो मज़़ूरी का काम तलाश कर घर को चला रहे थी पर मज़़ूरी के काम से भी सुमन कितना कमा ले थी पुनम अपने घर की परिशानी को देख कर बहुत चिंता में थी एक दिन जब सुमन काम से लोटी विभा पुनम कहा है मा पुनम दीदी तो हम सब को रोटी दे कर और बापु को दवाई खिला कर कहीं गई है बोल रही थी थोड़ी देर में आ जाएंगी ऐसे कहां गई होगी मैं देख कर आती हूँ उझे तो चिंता हो रही है तब ही पुनम आ जाती है पुनम कहां गई थी तु बिटिया मा तुम अकेले ही काम करती रहती हो मैं सोच रही थी थोड़ा बहुत काम मैं भी कर लू तुम अकेले ही कब तक मजदूरी का काम ढूमती रहोगी कई बार तुमें काम मिलता भी नहीं है बापु की भी तब भी ठीक नहीं है मा मैंने पडोस वाली गीता चाची को बोला था कोई काम मिल जाए तो बता देंगी मुझे एक होटल में बरतन धोने का काम मिल गया है एक दिन के 50 रुपे देंगे बस थोड़ी देर के लिए जाय करूंगी पूनम की बाते सुनकर उसके माता-पिता की आँखों में आसुआ जाते हैं अगले दिन से पूनम घर का सारा काम करके होटल में बरतन माजने चली जाय करती थी जब उसकी चारों बेहने अपनी बेहन को मैनत करते देखती थी तो वो भी पीछे से घर का काम करने लगती थी पूनम जिस होटल पर काम करती थी वो एक साउथ इंजन होटल था धीरे धीरे पुनं की अच्छी आदत को देखते हुए होटल के मालिक ने उसे वहाँ की साफसफाई का काम भी दे दिया अब पुनं बर्तन के साथ साथ होटल की साफसफाई भी संभालने लगी एक दिन पुनं ये क्या कर रही है बिटिया? मा यह डोसे का घोल बच किया था तो मालिक ने मुझे दे दिया मैंने सोचा क्यों ना मैं भी इस पेस से डोसा बना कर आप सबको खिलाओं ये दो आलू रखे थे मैंने भढ़ने के लिए उबाल लिए उनम दीदी मैं तो दो दोसा खाऊंगी तीदी, तुम तो आज बिलकुल डोसे वाली लग रही हो, उनम ये तो बहुत स्वादिश लगता है, बिलकुल हलका पापर जैसा है ये तो पूनम, विभा की बात सुनकर पूरम सोचने लगती है, जगर मैं डोसा बना कर बेचू तो मैं अच्छे पैसे कमा सकूँगी, फिर म मैं सोच रहे थी क्यों न मैं डोसा बनाने का काम शुरू करूँ, मैंने कुछ रुपए अलग जोड लिये हैं, पूनम, तु कितनी समजदार हो गई है मेरी बच्ची, हम तो तुझे कोई सुक दे नहीं पाए, पर तु हमारे लिए कितना कुछ सोचती है, पूनम सुमन के सा जाकर डोसा बनाने की कुछ बरतन खरीती है, और फुटपात पर ही एक मेज लगा कर डोसा सांबर बना कर बेचने लगती है, धीरे-धीरे कुछ ग्राहक वहाने लगते हैं, पूनम के हाथ के बने डोसे बढ़ियां होते थे, और सबसे बड़ी बात कि वो अपने स्टॉल को बहुत साफ सुत्रा रखती थी, सस्ते दामों में ग्राहकों को बढ़ियां डोसा मिल जाता था पर एक दिर, मा, बारिश के दन शुरू हो गया है, अब मेज पर दुकान लगाना मुश्किल हो जाएगा, मैं कैसे काम करूँगी, निराश मत दो, तुने इतनी मेहनत से काम श शुरू कर दिया, शुरू शुरू में उसे काफी परिशानी आई, मा, घर से डोसा बना कर देने में कमाई कम नुकसान जादा हो रहा है, आज भी बहुत सामान बच गया, लोगों को पता नहीं चलता कि यहां डोसा मिलता है, पूनम दीदी, आजकल मोबाइल फोन का जमाना है, आप सबसे पहले एक मोबाइल फोन खरीदो, हम उस पर लोगों को बता सकते हैं कि हमारी डोसे की दुकान है, पूनम दीदी, निशा ठीक कह रही है, सबसे पहले आप एक ऐसा मोबाइल फोन लो, जिसके उपर आप लोगों को अपनी दुकान का पता और खाने का सामान भ कारे में जानती थी, वो उन लोगों को सोशल मीडिया की वो सारे आप बता देती है, जहां से पूनम और पर अपना डोसा बेच सकती थी, धीरे धीरे पूनम एक सफल दोसे वाली बन जाती है, उसका डोसा बनानी का काम चल पड़ता है, शेहर में पूनम का एक साउथ इंड के पास वो सब खुश था, जिसकी उन्होंने कभी कामना भी नहीं की थी, शेहर से दूर एक चमपानगर नामक गाउं था, इस चमपानगर नाम के पीछे बहुत ही भूतिया घटना है, शेहर से दूर होने के कारण यहां दुकान यातायात की बड़ी समस्या थी, कोई भी ज जरूरी सामान लेने जाना हो, तो सीधा शेहर जाना पड़ता था, उसी गाउं में चमपा अपनी छोटी बहन चमेली और बाबा के साथ रहती थी, अच्छा बेटा, मैं शेहर किसी काम से जा रहा हूं, कुछ दिनों में वापस आ जाओंगा, तुम दोनों घर का खयाल रख बाबा मेरे लिए शेहर से चाट पकोड़ी लाना, और मेरे लिए समोसे और पानी पुरी, अच्छा अच्छा लेते आउंगा, तुम दोनों एक दूसरे का खयाल रखना ठीक है, और कुछ जरूरत हो तो रामू चाचा के घर चले जाना, जी बाबा, अच्छा मैं चलता हू चमपा और चमेली बाबा को दर्वाजे से विदा करते हैं, दीदी हम चाट खाएंगे, बड़ा मजा आएगा, मजा तो आएगा, कुछ दिनों बात चमपा और चमेली के बाबा अपने शेहर का काम निप्टा कर गाउं वापस आ जाते हैं, और साथ में दोनों के लिए पान पानिपुरी और चाट लाएं हैं, हाँ, बेटा, मैं तुम दोनों के लिए धेर सारी पानीपुरी और कचोडिया लाया हूँ, चमपा और चमेली बड़े मज़े से बाबा के चाट और पानीपुरी खाते हैं, चमेली पानीपुरी का आनंद उठाते हुए कहती है, काश अम हमारे गाउं में कोई पानीपुरी वाला होता तो कितना मज़ा आता। हाँ चमेली फिर तो हम रोज पानीपुरी खाते। कुछ दिनों बाद गाउं के छोर में मोहन पानीपुरी और चाड सेंटर का ठेला दिखाई देता है जो सभी को फ्री में पानीपुरी खेलाता है। कितना अच्छा काम करते हो तुम भाई। अरे कहां ये सब तो आपकी मेहरवानी है और लोगों का पेट भरना मेरा पेशा। पानीपुरी की चर्चा सारे गाउं में थी। चमेली भी मोहन पानीपुरी सेंटर गाउं में खुलने और उसके स्वादिष्ट होने की चर्चा सुन रही थी। वो दोड़ी-दोड़ी बाबा के पास गई। बाबा-बाबा, हमारे गाउं में एक नया पानीपुरी वाला आया है। वो सब को फ्री में पानीपुरी खिलाता है। लोग कहते हैं उसकी पानीपुरी बड़ी स्वादिष्ट है। हमें भी उसकी पानीपुरी खाने चलना चाहिए। क्या? मुफ्त में? हाँ दीदी, वो सबी को मुफ्त में पानीपुरी और चाट खिलाता है। हरे, ये तो गजब हो गया, हम कली बात कर रहे थे कि काश गाउं में कोई पानीपुरी वाला होता, और आज वो बात सेच हो गई। अरे, वा, ये तो बड़ी अच्छी बात है, हम कल ही चलेंगे। जी बाबा, अगले ही दिन से मोहन पानीपुरी सेंटर में भीड बढ़ने लगती है, गाउं के सभी लोग मोहन की पानीपुरी और चाट चकना चाते हैं, ठेले के चारों तरुव ग्राहक खड़े पानीपुरी और चाट का अनंद लेते हैं। वाँ भाईया, है मज़ा आ गया, क्या पानी पुरी बनाते हो, और फ्री में भी खिलाते हो, कितना अच्छा काम करते हो तुम भाई, मोहन भाई मज़ा आ गया, वाँ मुआ, खाये, खाये, खूब खाये, बच्चों कभी खिलाईए कितना अजीब जलजीरा है, लगता है पीते रहो, पीते रहो, आहाहा, शुक्रिया, शुक्रिया, और लीजिये वा, मोहन काका जैसी पानी पुरी कभी नहीं खाई कुछे दिनों में मोहन के मुफ्त में पानीपुरी के चर्चे सारे काओं में थे अगले दिन चमेली बाबा के साथ पानीपुरी खाने के लिए तैयार थी अरे अब चमपा कहा है? उसे पानीपुरी खाने नहीं चलना चंपर असोई में कुछ काम कर रही थी वहीं से आवाज आई नहीं बाबा मुझे थोड़ा काम है आप मेरे ने पानीपुरी पैक करा कर ले आना मैं यहीं खालूंगी अच्छा ठीक है अच्छा ठीक है नीदी मैं ले आउंगी दोनों पानी पुरी खाने चल देते हैं वहाँ पहुचने पर उन्हें पता चला कि वहाँ काफी भीड़ है बहुत से लोग पानी पुरी खा रहे हैं जिसे देख बाबा और शमेली बहुत प्रसन्न हुए दोनों मोहन के पास गए मोहन तुम्हारी पानी पूरी और चाट के बारे में बहुत चर्चे सुने हैं जरा हमें भी चाखाओ हम भी तो देखें तुम्हारी पानी पूरी कैसी है चमेली बड़ी खुश थी अरे आईए आईए आउ बेटा आओ ये लो खाओ खूब खाओ और मज़े करो है सप्रीम है पेट भर के खूब ये लो बाबा और चमेली दोनों पानी पूरी खाते हैं और उसके स्वार में खो जाते हैं वा मोहन वा जैसा सुना बिलकुल वैसा ही पाया कितनी स्वादिश्ट पानी पूरी है मज़ा ही आ गया वा मोहन काका मज़ा आ गया लोग सच कहते हैं, इतनी स्वादिश्ट पानी पुरी तो आज तक ना खाई थी, थोड़ा जलजीरा और मिलेगा हाँ हाँ क्यों नहीं, ये लो, और खाओ, लो चमेली और बाबा दोनों पेट भर कर पानी पुरी खाते हैं काका, अज तो मज़ा आ गया, कल फेर आउंगी बिल्कुल बिल्कुल बेटा जरूर आना है, बिल्कुल आना अच्छा मोहन, एप प्लेट पानी पुरी पैक कर दो बाबा और शमेली चम्पा के लिए पानी पुरी पैक करा कर घर ले आते हैं चम्पा उन्हें घर के करीब आते देख बहुत खुश होती है, लेकिन घर के नजदीक पहुँचते ही, उनकी पानी पुरी की थैली को कुट्टे चीन कर ले जाते हैं, ये देख कर चम्पा बड़ी निराश होती है तुम निराश मत हो चम्पा, हम कल फिर से पानी पूरी खाने चलेंगे चम्पा खुश हो जाती है, उस राट बाबा और चमिली के पेट में थोड़ी तकलीफ होती है, लेकिन कैसे भी उस राट उन्हें नीद आ जाती है सुबह होती है तो चम्पा को कराने की आवाज सुनाई देती है आ, आ, उठकर देखती है तो दो बुढ़े व्यक्ति उसके बाबा और उसकी बेहन की जगा लेटे हुए थे आ, आ, ये मुझे क्या हो गया दूसरा गुढ़ा अदमी इतना बुढ़ा था कि वो बोल भी नहीं पा रहा था सामने बुढ़ी दादी और बुढ़े व्यक्ति को देख वो अचम्पित हो जाती है अरे दादी आप कौन है और यहां कैसे और मेरी छोटी बेहन चमेली और बाबा कहा है अरे दीदी मैं चमेली ही हूँ आप की छोटी बेहन चमेली पता नहीं कैसे मैं बुढ़ी हो गई चमेली तुम तुम इतनी बुढ़ी कैसे हो गई मुझे नहीं पता दीदी कल रात तक तो मैं और बाबा ठीक थे लेकिन आज सुबह होते ही मैं और बाबा चमेली रोने लगती है चम्पा भाग कर बाहर जाती है तो देखती है कि वहाँ सभी लोग बूढे हो चुके हैं और दर्थ के मारे करा रहे है हर तरफ चीखे और पुकार थी चम्पा दोड़ कर रामु चाचा के घर जाती है वो भी बूढे हो चुके थे रामु चाचा, रामु चाचा आप कहा है? घटिया में पड़े रामु चाचा की आवाज सुनाई दी बेटा, मैं यहां हूँ तुम ठीक हो हाँ, मैं तो ठीक हूँ रामु चाचा पर ये सब क्या हो रहा है सब ही लोग बूढे कैसे हो गए पता नहीं बेटा कल तक तो सब बढ़िया था जब से मोहन पानी पुरी और चाट सेंटर की पानी पुरी खाई है तब से पेट कुछ खराब रहने लगा और आज सुभा उठा तो पूरा गाउं बुढ़ा हो चुखा था और मैं भी चमपा को लगा जरूर इसमें मोहन पानी पुरी वाले का ही हाथ है वरना कोई चाट और पानी पुरी फ्री में क्यों खिलाता रात होने पर चमपा छुपकर मोहन के ठेले के पास जाती है तो वहां मोहन दिखाई देता है वो जोर जोर से हसरा था ये पानी पुरी नहीं, मेरे रसायन का कमाल था, अब मैं कभी बुढ़ा नहीं होंगा चमपा चुपके चुपके ये सब देख और सुन रही होती है अच्छा, तो ये बात है मोहन खुशी में इतना पागल हो गया कि उसका रसायन का डिबबा उसके ठेले से नीचे गिर गया मगर उसने ध्यान नहीं दिया, और वो अपना ठेला लेकर वहां से चला गया चमपा उस रसायन के डिबबे को उठा कर घर ले आती है अगले दिन चमपा बहुत ही स्वादिष्ट पकवान बनाती है और मोहन के पास जाती है मोहन काका, मुझे भी पानी पुरी खिला दो चमपा को देख मोहन सोच में पड़ जाता है अरे, ये लड़की कैसे बच गई? कोई बात नहीं, आज इसकी भी उम्र छील लूँगा अरे, बेटा, आओ, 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 तुम भी खाओ, ये लो है पर एक शर्त है, आप इतने दिनों से हमें फ्री में पानी पुरी और चाट खिला रहे हो इसलिए आज मैं भी आपके लिए कुछ लाई हूँ ये लीजे, पहले आप मेरे हाथों से बने हुए स्वादिष्ट व्यंजन खाईए, तो अभी मैं पानी पूरी खाऊंगी चमपा सारे व्यंजन मोहन को दिखाती है मोहन इतने सारे स्वादिष्ट पकवानों को देख कर खुद को रोक नहीं पाता अरे, बस इतनी सी बात, मैं अभी खा लेता हूँ जैसे ही मोहन खाना खत्म करता है, वो धीरे-धीरे बुढ़ा होने लगता है ये क्या हो रहा है, मुझे चमपा हस्ती है, वही जो तुमने गाउंवालों के साथ किया खुद का रसायन, खुद चकर कैसा लग रहा है भूतिया पानीपुरे वाले मैं तो तभी समझ गई थी कि दाल में कुछ काला है जब तुमने पूरे गाउं को फ्री में पानीपुरी खेलाई पानीपुरी वाला धीरे-धीरे बुढ़ा होने लगता है अरे मेरा रसायन, रसायन कहां गया, मेरा रसायन कहां गया तुमारा रसायन, तुमारा सारा रसायन इही स्वादिस्ट पकवानों के साथ तुमारे पेट में है और वो भूतिया मोहन पानीपुरी वाला बुढ़ा होते होते गायब हो जाता है धीरे धीरे सभी गाउंवालों को उनकी उम्र वापस मिलने लगती है अरे देखो देखो मैं ठीक होने लगा मैं ठीक होने लगा मेरी उम्र वापस आ रही है चमेली और उसके बाबा भी अपनी असलिर उम्र में वापस आ जाते हैं चम्पा की ये बहादुरी देख सभी गाउं वाले उसकी तारीब करते हैं। चम्पा, तुमने अकेले ही हम सब की जान बचा ली, तुमने कमाल कर दिया। नहीं रामु चाचा, ये सब आपकी देखरेक का ही कमाल है कि मैं जल्दी ठीक हो पाई। और उस भूतिया पानी पूरी वाले को सबक सिखा पाई। वाह चम्पा बेटा, तुम्हारी चतुराई और बहादुरी से आधसारा गाउं बच गया। मुझे तुम पर गर्व है बेटा। तब से सारे गाउं वालों ने गाउं का नाम चम्पा नगर रख दिया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब, कॉमेंट्स करें इस वीडियो पर। और हाँ, शेयर करना भी न भूलें। और भी मज़िदार वीडियो देखने के लिए नेचे दिये गए बेल आइकॉन को दबाएं। देखते रहिए, बेस्ट बडीज।